Hello everyone, welcome back to my channel. आज के वीडियो में आपके साथ शेयर कर रही हूँ diwali makeup look. फ्रेंड्स, ये makeup look क्रिएट करना बहुत ही सिंपल है और इस makeup look को आप डे में भी क्रिएट कर सकते हैं और नाइट में भी क्रिएट कर सकते हैं। ये makeup look दोनों टाइम में बहुत ही अच्छे से सूट करेगा। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैंने येलो कलर में आई मेकअप क्रिएट किया है विथ ड्रेस के अकॉर्डिंग। तो आप भी इस makeup look को अपने ड्रेस के अकॉर्डिंग क्रिएट कर सकते हैं। बस टेक्निक आपको यही रखनी है, कलर आप अपने ड्रेस के अकॉर्डिंग चूज़ करते हैं। तो अगर आज का वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिए, अपनी फैमिली में शेयर करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। तो चलिए आइए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं।
आईब्रोज़ को फिल करने के लिए मैं कैमलिन की ब्राउ पेंसिल अप्लाई कर रही हूँ और मेरा शेड है ब्राउन। आई बेस के लिए मैं एले गर्ल प्रो कंसीलर को अपनी आईलिड पे अप्लाई कर रही हूँ। एक फ्लैट ब्रश की हेल्प से मैं कंसीलर को अपनी आईलिड पे अप्लाई कर लूँगी और मेरा शेड है नेचुरल। आई बेस को सेट करने के लिए मैं Maybelline New York का कॉम्पैक्ट अप्लाई कर रही हूँ और मेरा शेड है पर्ल। मैं स्मॉल फ्लफी ब्रश की हेल्प से कॉम्पैक्ट को आईलिड पे अप्लाई कर लूँगी कंसीलर को सेट करने के लिए। आइज़ के आउटर कॉर्नर पर मैं सेलो टेप को अप्लाई कर रही हूँ, जिससे मेरा जो आई मेकअप है वो बहुत ही क्लीन डिफाइंड होगा और बहुत ही परफेक्ट शेप आएगा। आई मेकअप के लिए मैं Swiss Beauty ultimate eye shadow palette zero six से लाइट ऑरेंज कलर को पिक कर रही हूँ क्रीज लाइन को डिफाइन करने के लिए। एक स्मॉल फ्लफी ब्रश की हेल्प से मैं क्रीज लाइन पे लाइट ऑरेंज कलर को प्लेस कर रही हूँ, then उसके बाद ब्लेंड कर लूँगी। आइज़ के आउटर we को स्मोक आउट करने के लिए मैं सेम पैलेट से डार्क ब्राउन कलर को पिक कर रही हूँ। स्मॉल फ्लैट ब्रश की हेल्प से मैं आइज़ के आउटर we को स्मोक आउट करूँगी, then उसके बाद ब्लेंड कर लूँगी सेम ब्रश से।
एंगल फ्लफी ब्रश की हेल्प से मैं आई शेडो को ब्लेंड कर लूँगी, जिससे कोई हार्श लाइन ना रहे। कट क्रीज के लिए मैं L A Pro Girl concealer को अप्लाई कर रही हूँ। इससे मैं अपने आईलिड पे कट क्रीज करूँगी। फ्लैट ब्रश की हेल्प से मैं कंसीलर को आईलिड पे अप्लाई कर लूँगी। Again Maybelline New York compact से कॉम्पैक्ट को पिक कर रही हूँ। एक फ्लफी ब्रश की हेल्प से मैं कट क्रीज को सेट कर लूँगी, जिससे कोई हार्श लाइन ना रहे और मेरा मेकअप बहुत ही स्मूथ डिफाइन हो। मिडिल आईलिड पे मैं येलो कलर को प्लेस कर रही हूँ। तो मैं Hilary Rhoda eye shadow palette zero one से डार्क शिम, ये बहुत ही ज़्यादा शिमरी है, तो मैं इसे फिंगर की हेल्प से अपनी आईलिड पे अप्लाई करूँगी। मिस रोज़ का पेन आईलाइनर अप्लाई कर रही हूँ। वेगा आईलैशेस से आईलैशेस को कर्ल कर लूँगी। मैक की फॉल्स आईलैशेस अप्लाई कर रही हूँ zero three. Maybelline New York का हाइपर कर्ल मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ। आई मेकअप कंप्लीट हो गया है, तो नेक्स्ट अब मैं ब्यूटी वाइप से फेस को क्लीन कर लूँगी।
फेस को मॉइस्चराइज करने के लिए मैं Oshea herbal Phytolight nine in one multipurpose day cream को अपने फेस पे अप्लाई कर रही हूँ। को का रोज़ गोल्ड ऑयल अप्लाई कर रही हूँ और ये बहुत ही ज़्यादा शिमरी और ग्लिटरी है, फेस में इंस्टेंट ग्लो ऐड करता है ये ऑयल, तो मैं इसे अपने फेस पे अप्लाई कर रही हूँ।
फ्रेंड्स, मैं the beauty को का गोल्ड ऑयल अप्लाई कर रही हूँ फेस पे और ये ऑयल बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और इसमें आपको गोल्ड डस्ट मिल जाती है। इससे हमारे फेस पे एक इंस्टेंट ग्लो ऐड होता है और हमारा फेस जो है वो बहुत ही स्मूथ एंड शाइनी रहता है। तो इसे मैं अपने फेस पे अप्लाई कर रही हूँ और इसे मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किया है।
Swiss Beauty real makeup base highlighting primer apply कर रही हूँ।
स्विस ब्यूटी का real highlighter makeup primer apply कर रही हूँ। इसका जो बेस है वो वाइट क्रीम में है, बट ये शिमरी है, इसमें आपको शिमर पार्टिकल्स मिल जाते हैं और ये बहुत ही स्मूथ प्राइमर है। फेस पे इंस्टेंट ग्लो ऐड करता है और फेस को बहुत ही शाइनी बनाता है। तो मैं इसे अपने फेस पे अप्लाई कर रही हूँ।
L'Oreal Paris True Match foundation apply कर रही हूँ और मेरा शेड है three D W beige tone. Damp beauty blender की हेल्प से फाउंडेशन को ब्लेंड कर लूँगी। फेस को हाईलाइट करने के लिए मैं L A Pro Girl concealer को अप्लाई कर रही हूँ as a highlighter. Again flat brush की हेल्प से मैं कंसीलर को फेस के हाईलाइटिंग पॉइंट पे अप्लाई कर लूँगी। मेकअप को सेट करने के लिए मैं Maybelline New York का कॉम्पैक्ट अप्लाई कर रही हूँ और मेरा शेड है पर्ल। पाउडर ब्रश की हेल्प से मेकअप को सेट कर लूँगी। एंगल ब्रश की हेल्प से मैं फेस को कॉन्टूर कर लूँगी।
ब्लश के लिए मैं Sivanna Ultra Blush Palette से लाइट पिंक कलर को पिक कर रही हूँ। ब्लशर ब्रश की हेल्प से मैं ब्लश को अप्लाई कर लूँगी। मेकअप को सेट करने के लिए मैं वेट एंड वाइल्ड का photo focus setting spray apply कर रही हूँ। इससे मेरा मेकअप लॉन्ग लास्टिंग रहेगा। फेस को हाईलाइट करने के लिए मैं अगेन सेम पैलेट से हाईलाइटर पिक कर रही हूँ। फ़ैन ब्रश की हेल्प से मैं फेस को हाईलाइट कर लूँगी। Maybelline New York का वाइट काजल अप्लाई कर रही हूँ। आइज़ के inner corner and brow bone को हाईलाइट करने के लिए मैं अगेन सेम पैलेट से हाईलाइटर पिक कर रही हूँ पेंसिल ब्रश की हेल्प से। आइज़ की लोअर लैश लाइन को स्मोक आउट करने के लिए मैं डार्क ब्राउन कलर को पिक कर रही हूँ और स्मॉल फ्लैट ब्रश की हेल्प से मैं आइज़ को स्मोक आउट करूँगी। आइज़ की लोअर लैश लाइन को स्मोक आउट करने के लिए मैं again Hilary Rhoda eye shadow palette से डार्क येलो शिमरी कलर को पिक कर रही हूँ। स्मॉल एंगल ब्रश की हेल्प से मैं आइज़ की लोअर लैश लाइन को स्मोक आउट कर लूँगी। कैल की लिपस्टिक अप्लाई कर रही हूँ और मेरा शेड है ट्वेंटी।
So friends, I hope आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। Diwali makeup look, इस मेकअप लुक को क्रिएट करना बहुत ही सिंपल और बहुत ही इजी है। मैंने इस मेकअप लुक को क्रिएट करने के लिए जो भी मेकअप प्रोडक्ट्स यूज़ किए हैं उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है, तो आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आपके पास जो भी मेकअप प्रोडक्ट्स हैं आप उनसे अपना मेकअप लुक क्रिएट कर सकते हैं। टेक्निक बस आपको यही रखनी है, मेकअप प्रोडक्ट आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं एंड कलर आप अपनी ड्रेस के अकॉर्डिंग चूज़ करके अपना आई मेकअप क्रिएट कर सकते हैं। सो, अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया है, आपके लिए हेल्पफुल हुआ है, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिए। अपनी फैमिली में शेयर करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। I hope आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा और कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा है, मेरा मेकअप लुक कैसा लगा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, stay blessed, happy Diwali.